एक वारिक कस्बे विच एक मुंडा रहन्दा सी, एक दिन ओ गर्मिया दिया चुटिया विच अपने दादा जी नू मिलन आया, ओ हर वेले अपने दादा जी नल खेड़ा रहन्दा सी, एक दिन उसने अपने दादा जी नू किहा, दादा जी जदो मैं वड़ा हो मांगा ता मैं एक सफल आदमी बनना चौंदा हाँ की तुसी मेंनू सफल होंदे कुछ तरीके दा सक दे हो दादा जी ने हाँ विच सिर्खलाया अते मुंडे नू अपने नाल पौदे खरिदन लेगे ओथों दादा जी ने दो छोटे पौदे खरिदे अते कर वापस आगे फिर उन्ना ने कर आके एक पौदा गमले विच लगा के करदे अंदर रखिया अते दूजा पौदा करदे बाहर जमीन विच लगा दिता फिर उन्ना ने लड़के नू पुचिया तहोड़ा की ख्याल है बेटा किप विख विच इन्ना विचो केड़ा पौदा जादा वड़ा होवेगा मुंडा कुछ देर सोचदा रहा अते फिर उसने कहा की करदे अंदर दा भूटा जादा वड़िया ते वड़ा होवेगा क्यूंकि एहे हर खत्रे तो सुरख्यत है जदो बारले पोदे नू तेज तुप तेज मी अते जानवरा आद चीजा तो खत्रा होवेगा दादा जी ने फिर मुस्क्रोंदया होया किहा की चलो देख दे हाँ पविक विच की हुनदा है उस तो बार लड़का उठो चला जानदा है ते फिर चार साल बाद ओ अपने दादा जी नू मिलन आनदा है लड़के ने कहा दादा जी पिशली वारी मैं तो होनो पुछ्या सी की जिन्दगी विच के में काम्याब होवयां गे पर तुसी मेंनू कुछ नहीं दस्या पर इस वर तो होनो जुरूरी ही मेंनू कुछ दसना पवेगा दादा जी ने कहा जुरूर पर पहला असी ओप वद्दे देख लईये जो असी कुछ साल पहला खरीद के लगाए सन एक कहके दादा जी मुंडे नू उस थांते लए गए जित्थे उना ने कारदे अंदर एक गमले विच छोटा जया पोदा लगाया सी ता हो देख दे हन की छोटा जया बूटा बन गिया है इस तो पिछो दादा जी उसनू बाहर जमीन विच लगाये पोदे नू देखा लई लए गए जदो उना ने बाहर लगाया पोदा देख या ता हो देख के हैरान रह गए कि ओहो एक बड़ा वड़ा द्रक्त बन चुक्या सी ते जिजनिया टाणिया दूर दूर तक फैलिया होया सन ते हुन दादा जी ने उस वल देखिया ते अपने पोदे नू पुछया दसो केड़ा पोदा जादा वड़ा उगया है ते जो वद काम्याब होया है मुंडे ने जबाब दिता जिसनू असी बाहर लाया सी पर दादा जी एक किमे संभव हो सकदा है उस पोदे ने बहुत सारे खत्रयां दा सामना कीता होवेगा फिर भी यह इना वड़ा हो गया है ता दादा जी ने मुस्क्रोंद्या होया किहा हाँ बाहर दे पोदे नू बहुत सारे खत्रयां दा सामना करना पया होवेगा पर उस नू खत्रयां ने हूर भी ताकतवर बना दिता बाहर ले पोदे नू अपणिया जड़ा नू जिनना चाय फेलोंदी अजादी सी इसलिए तुफान ते पारी मी वर्गियां समस्यामा उसता कुछ नहीं विगाड सकिया ए पोदा इना ताकतवार बन गया कि एक छोटा जया तुफान इसनों कोई नुकसान नहीं पोचा सकदा जदो की यसी जो पोदा कारदे अंदर गमले विच लगाया सी ओ छोटा ते कमजोर रह गया क्यूंकि इसने पारी तुफान बारिश अते तेज तुपदा सामना नहीं किता फिर दादा जी ने अपने पोते वालव दिखिया आते कि हा पुत्तर हमेशा याद रखो की जदो तक तुसी जिन्दगी विच संगर्ष नहीं कर दे अते मुसीबता दा सामना नहीं कर दे ओदों तक तुसी वी अपने जिन्दगी विच कदे सफल नहीं हो सकदे अगर तुसी अराम दे विकल्प बनोदे हो ता तुसी अग्ये वदन दे योग नहीं होँगे संगर्ष करना अते मुश्कला विचो लंगना है ता तो होड़े ले को टीचा प्रापत करना असंबब नहीं होवेगा इस तरह अखीर विच मैं आस कर दी हागी तुसी भी अपनी जिन्दगी विच आया मुश्कला दा सामना डटके करोगे ते जिन्दगी विच सफलता प्रापत करोगे ता नमाद